नमस्ते, मैं हूं payal rohatgi। मेरा ये वीडियो है डिस्कसिंग Sonu Sood, द अच्छा आदमी। Sonu Sood जी सुर्खियों में आए क्योंकि उन्होंने माइग्रेंट वर्कर्स को हेल्प किया। वो माइग्रेंट वर्कर्स जो महाराष्ट्र से बाकी राज्यों में जाना चाहते थे, उनको कहां से पैसा मिला माइग्रेंट वर्कर्स को हेल्प करने के लिए, उसके बारे में हमें जानकारी नहीं मिली। हमें वो ट्रेल ऑफ मनी के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं मिली, मगर ये इंफॉर्मेशन मिली कि Sonu Sood को पद्मश्री नहीं दिया गया और Sonu Sood ने माइग्रेंट वर्कर्स को बहुत हेल्प किया। आज की तारीख में Sonu Sood फिर से सुर्खियों में आते हैं जब वो कहते हैं कि वो कोरोना विक्टिम्स को हेल्प करना चाहते हैं। कैसे उन्होंने अपने एक, अ, यू नो होटल को कन्वर्ट कर दिया इनटू अ हॉस्पिटल। वो ये भी ट्वीट करते हैं कि उनको पता चला कि, अ, बेड्स की रिक्वायरमेंट थी और वो पूरी नहीं कर पाए, रेमडेसिविर की जो रिक्वायरमेंट थी उसे भी वो पूरी नहीं कर पाए। तो वो समझते हैं कि बिकॉज वो पूरी नहीं कर पाए, health system has failed of India. तो मैं इतना कहना चाहती हूं कि Sonu Sood, आप अपने आप से बाहर आइए। आप बहुत ज्यादा घमंडी हो चुके हैं। आप हेल्थ केयर सिस्टम नहीं है, आप एक इंसान हैं जो डोनेशंस करके अच्छा अपने आप को बताकर आई थिंक ब्राउनी पॉइंट्स लेना चाहते हैं। जो आदमी अच्छा होता है ना, वो इतना दिखाता नहीं है, आप दिखाते हैं कि आप अच्छे हैं। सुशांत सिंह राजपूत एक अच्छे आदमी थे, उन्होंने डोनेशंस करी मगर दिखाया नहीं कि उन्होंने कहां पर कब डोनेशंस की। ये तो उनके निधन के बाद हमें पता चला कि उन्होंने कहां कहां डोनेशंस करी। आप जिस प्रकार से डोनेशंस करते हैं वो ऑब्वियसली एक पैतरा है, एक पीआर स्ट्रैटेजी है अपना वजूद अच्छा बनाने के लिए, आपको नेगेटिव से पॉजिटिव रोल्स मिले उसके लिए। अभी तक आपने हमें नहीं बताया कि आपको ये पैसा कहां से मिला, जो पैसे का आप प्रदर्शन करते हैं माइग्रेंट वर्कर्स को हेल्प करके या अपने होटल को कन्वर्ट करके इनटू कोविड हॉस्पिटल। यहां पर आप सरकार नहीं है, आप एक इंडिविजुअल है, आप एक बॉलीवुड से जुड़े हुए अभिनेता है। सरकार को आप चैलेंज कर रहे हैं ये कह के कि सरकार की health system has failed, so that is why I am challenging you, क्योंकि आप नहीं है सरकार, आप हेल्थ केयर सिस्टम नहीं है, तो आप हेल्थ केयर सिस्टम के ऊपर टिप्पणी नहीं कर सकते क्योंकि आप खुद सही नहीं है, ऐसा मुझे लगता है। आपके कोई दोस्त ने संग्राम जी को बोला था कोई कार्टून ट्वीट करने के लिए, मैंने देखा इसमें संग्राम जी की अपनी निजी सोच है, मेरी अपनी निजी सोच है, हम दोनों साथ हैं मगर हम दोनों अलग-अलग सोच रखते हैं। वहां पर आपके फ्रेंड ने एक कोई कार्टून बनाया है जहां पर वो आपको कह रहे हैं कि हाउ आर यू फीलिंग भाई, और आप कह रहे हैं I am perfect, corona is suffering. आप कोरोना से भी ऊपर हैं? नहीं, आप कोरोना से ऊपर नहीं हैं। एक तरफ आप कह रहे हैं कि आप बेड्स नहीं अरेंज कर पाए, एक तरफ से आप कह रहे हैं आप रेमडेसिविर नहीं अरेंज कर पाए, और दूसरी तरफ आप एक कार्टून में अपने आप को कोरोना से ऊपर कह रहे हैं। आपका दिमाग तो सही है, कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है घमंड आपके सर पर चढ़ गया है। नमस्ते, जय हिंद।
ਐਂਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹਰ ਇੱਕ ਖਬਰ ਲਈ ਸਾਡਾ Facebook page Bollywood Tadka Punjabi like ਕਰੋ, YouTube ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਤੇ Instagram ਪੇਜ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰੋ।